हेलो नमस्ते दोस्तों, मैं हूं Saroj, मेरी Kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, रसोई की ऐसी चीज़ों से आप बिल्कुल फिट हो सकते हैं, आपका बढ़ता हुआ वेट को आप बिल्कुल कंट्रोल में कर सकते हैं, क्योंकि आजकल अक्सर लोग सभी वेट से बहुत ही परेशान होते हैं और बहुत सारी बीमारियां भी हो जाती है मोटापा के कारण। तो दोस्तों, आप घर की ही रसोई की चीज़ों से बिल्कुल एकदम फिट हो सकते हैं और ये सभी के Kitchen में मिल जाती है, क्योंकि दोस्तों मोटापा सभी के लिए नुकसानदायक है, क्योंकि बहुत सारी बीमारियां हो जाती हैं। तो हम घर की ही चीज़ों से इनको बिल्कुल एकदम बिल्कुल जो बढ़ती हुई चर्बी है उसको बिल्कुल मोम की तरह पिघला देगी। रसोई में हमारी बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं। तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं, जो अजवाइन है हमारे शरीर के लिए, हमारे डाइजेस्ट के लिए बहुत ही अच्छा काम करती है, क्योंकि जब खाना अच्छे से डाइजेस्ट हो जाता है तो हमारी बॉडी में जो एक्स्ट्रा फैट होता है वो बिल्कुल भी नहीं जमता है और इसको आ, ये बहुत ही स्पीड से बाहर निकाल देता है जो अजवाइन होती है। और अजवाइन हमारी हड्डियों के लिए भी, हमारे जोड़ों हमारी जोड़ों में दर्द के लिए भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा करती है। और दोस्तों ये तो सभी के Kitchen में मिल जाती है। और भी हमारी पेट जैसी समस्याओं को भी अजवाइन जड़ से ख़त्म करती है, क्योंकि पेट में गैस बनना, दर्द होना, इसमें भी अजवाइन बहुत ज़्यादा फ़ायदा करती है। अगर आपको पेट में दर्द हो रहा है तो अजवाइन को थोड़ा सा सेक के उसमें थोड़ा सा नमक डाल के गर्म पानी के साथ में, गुनगुना पानी के साथ में आप ले सकते हैं, तो आपको पेट में दर्द में बिल्कुल आराम मिल जाएगा। यहाँ पे मैंने लिया है दालचीनी। तो दालचीनी भी हमारे खाने का डाइजेस्ट बहुत ही स्पीड से ठीक कर देती है, क्योंकि और जो मैंने नींबू लिया है, नींबू भी हमारे शरीर के लिए बहुत ही अच्छा काम करता है, क्योंकि इसमें भी विटामिन सी बहुत ही ज़्यादा पाया जाता है और ये भी हमारी फैट की चर्बी को ख़त्म करने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। तो दोस्तों Kitchen की ऐसी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो अक्सर आपको पता नहीं होता है कि ये किस बीमारी में काम करती हैं और किस तरीके से काम करती हैं और इसको किस तरीके से हमें यूज भी करना है। तो दोस्तों नींबू, अजवाइन और ये जो मैंने दालचीनी ली है, ये तीनों ही चीज़ें ऐसी हैं कि आपकी वेट के साथ साथ बहुत सारी बीमारियां भी ख़त्म करने में हेल्प करेंगी। तो यहाँ पे मैंने भगोनी ली है, देख सकते हैं। तो गैस को मैंने कर दिया है ऑन और इसमें हम डालेंगे एक गिलास पानी का। तो एक गिलास पानी का डाल दिया है, पानी को अब हम गर्म कर लेते हैं। और दोस्तों अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, पास में बेल आइकन बटन है उसको भी आप प्रेस करना ना भूलें। तो पानी को हल्का गर्म करेंगे। तो दोस्तों video पूरा एंड तक देखना, इसकी बिल्कुल भी मत कीजिए, नहीं पूरा video अच्छे से आपको समझ में नहीं आएगा।
और दोस्तों मैंने पूरी जानकारी डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, तो वहाँ जा कर के भी आप अजवाइन के, दालचीनी के, नींबू के क्या-क्या हमारे शरीर के लिए फ़ायदा करता है, कितनी बीमारियों को ये ठीक करता है और किस तरीके से हमारे वेट को ये ख़त्म करता है, तो उसकी जानकारी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, वहाँ जा कर के पूरी जानकारी ले सकते हैं। तो मैंने दालचीनी के दो से तीन टुकड़े करके डाल दिए हैं। अजवाइन मैंने आधी चम्मच ही डाली है, क्योंकि दोस्तों ये सिर्फ हम दवाई के रूप में ले रहे हैं, तो आपको ज़्यादा मात्रा में नहीं लेना है। तो पानी हल्का सा गर्म हो चुका है, क्योंकि दोस्तों अगर आप ज़्यादा मात्रा में लेंगे तो ये फ़ायदे के साथ साथ, क्योंकि ये गर्म होती है अजवाइन, तो हमारी बॉडी को गर्म भी कर सकती हैं। और बट आप जैसे प्रेग्नेंट है तो उसमें आप बिल्कुल भी अजवाइन का यूज मत कीजिए, क्योंकि ये थोड़ा सा गर्म हो, इसकी जो तासीर होती है वो थोड़ी गर्म होती है, तो इसलिए आप इस चीज़ से आप दूर रहिए। वैसे अगर आप नॉर्मल है तो आप ले सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो मैंने दोनों चीज़ें डाली हैं उसका जो रस है पूरा अच्छे से पानी में मिक्स हो चुका है। जो भी इसके प्रोटीन गुण होते हैं वो पूरा इसके अंदर चला जाता है। और दोस्तों अजवाइन एक ऐसी चीज़ है कि हमारी पेट की कैसी भी समस्या है, जैसे खट्टी डकार आना, गैस बनना और जैसे आपके पेट में दर्द होना, बहुत सारी ऐसी बीमारियाँ, पेट जैसी समस्याओं को ये जड़ से ख़त्म, और कब्जी रहना उसको भी ये जड़ से ख़त्म कर देती है। और हमारी हड्डियाँ मजबूत करने में और हमारी इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग करने में भी बहुत ही ज़्यादा मदद करती है। दालचीनी, नींबू भी हमारी इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग करने में और हमारी हड्डियाँ मजबूत करने में, घुटनों में दर्द या कहीं पे भी दर्द है उसको ठीक करने में, हमारी स्किन के लिए भी ये बहुत ज़्यादा गुणकारी होती हैं। तो चार मिनट के लिए मैंने अच्छे से इसको बॉईल हो, होने दिया है, देख सकते हैं। तो इसका जो रस है पूरा निकल चुका है। तो यहाँ पे देख सकते हैं पूरी तरीके से इसका रस निकल चुका है। तो चार से पाँच मिनट के लिए इसको पकाना है। गैस को मैंने ऑफ कर दिया है और इसको अब हम ठंडा करेंगे, क्योंकि दोस्तों गर्म तो नहीं पिया जाएगा। तो यहाँ पे मैंने लिया है गिलास, तो गिलास में अब इसको छान करके हम डाल लेंगे। तो दोस्तों हल्का गर्म, जैसे गर्म हो चाय जैसे जितना गर्म तो आप पी सकते हैं, क्योंकि इतना गर्म पीने से आपका जल्दी जो वेट है वो जल्दी वेट ख़त्म करने में जल्दी हेल्प करेगा। और दोस्तों अगर आपको पीना इसको तीन बार है दिन में, इस ड्रिंक को आपको तीन बार पीना है। सुबह एक तो मॉर्निंग में पीना है और दोपहर में पीना है और शाम को पीना है। तो दोस्तों आप जितना चाहते हैं ना वेट कम करना, उतना आपका वेट कम कर हो सकता है। और भी आपके शरीर में छोटी मोटी बीमारियां हैं ना, वो बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो सकती हैं, क्योंकि ये वेट के साथ साथ हमारी और भी बहुत सारी बीमारियों को ख़त्म करने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। और ये हम डालेंगे नींबू। नींबू भी हमारे शरीर के लिए बहुत ज़्यादा गुणकारी होता है।
और ये तो वेट को बहुत ही स्पीड से कम करता है। तो हम नींबू की भी ज़्यादा बूंदें नहीं डालेंगे, चार से पाँच बूंदी डालनी, क्योंकि हमें सिर्फ इनको दवाई की मात्रा में ही डालना है। तो दोस्तों इस ड्रिंक को आप बिल्कुल घर में ट्राई करें तीन टाइम पी के। तो दोस्तों video अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट्स करके ज़रूर बताएं।